यूक्रेन में फसे आरा के शात्र की मा को अब भगवान और पधान मंतरी पर भरुशा देखी इस रिपोर्ट में दो देशों के बीच घमास्तान लड़ाई में यूक्रेन में फसे लोगों के लिए भारत के तमाम इलाकों में दुआएं मांगे जा रही है प्राटनाए की जा रही है बता देख यूक्रेन पर रूस के ओर से लगातार हो रहे हमलों से यूक्रेन के एक हिस्सा कीव के आंतरिक स्थिती में भूचाल आ गया है स्थानिय नागरीकों के साथ साथ भारतिये लोगों की जान भी वहाँ निरंतर खत्रे में बड़ी हुई है वही बिहार के भोचपुर जिले के आरा के एक मेडिकल शात्र कृष्ण पाल दुर्ग ध्वाज सिंग यूक्रेन के लवीव सिटी फिलाल फसा हुआ है वहाँ के नेशनल मेडिकल कॉलेज में MBS सेकंडियर में पढ़ते हैं परिवार उन्हें सही सलामत वापस भारत लाने की गुहार लगा रहा है कृष्ण पाल मूल रूप से अग्याव प्रखंट के बरुना गाव के निवासी है कृष्ण पाल के परिजनों ने बताया कि कृष्ण पाल ने बताया है कि वो अभी हॉस्टल में ही है ओफ लाइन क्लासेज को बंद कर दिया गया है युनिवर्सिटी ने भी जल्द से जल्द देश से जाने के लिए कह दिया है यहां हालात दिन प्रति दिन खराब होते जा रहे हैं लोग ATM में लंबी लाइन लगा कर रुपई कठे कर रहे हैं खाने पीने का सामान जमा करने में लगे हैं वही परुजनों ने मताया कि कृष्णपाल आने के लिए दो मार्च का टिकट करवाया था स्थिख खराब होने से सभी फ्लाइटों को रद कर दिया गया है हम लोग लगातार भारतिये दूतावास के संपर्क में हैं वही अब कृष्णपाल के घर में दहशत का महौल है डर बना हुआ है उनकी मान नीलम सिंग के आखों में आसू देखा जा सकता है अब वो भगवान और देश के प्रधान मंत्री पर भरोसा कर रहे हैं अर्थे भी आधी है के मेरे बच्चे को मेरे सारे साथ seulement अच्छे वापस वरक है कि अए बात हुई है आज जिए हाँ सुभा बातशुेंगे है त्या कहां हुआ है इंच्या नहीं हैं तो अ बताती है वहाह एक स्थितिक आभि प्लोग साही नहीं है ह्यां को जए है बोच्पूर्ण निवस के लिए आरास्ते तारकेश्वर प्रिसात की रिपोर्ट